गुद मॉरिंग चिल्रन गुद मॉरिंग मैं यह है आपकी इंटरेक्टिव इंगलेश और आज हम इंटरेक्टिव इंगलेश में करेंगे पेज नमबर 4343 और आज हम सीखेंगे यूज अफ वन एंड मैनी तो यूज अफ वन एंड मैनी आज मैं आपको सिखाऊंगी क्या हो होता है one and many सबसे पहले यहां पर मैं इंस्ट्रक्शन रीड कर रहे हूं when there is a single object it is called one or singular मतलब अगर एक object है कोई भी एक object है तो हम उसे singular और one बोलेंगे और more than one object है तो हम उसको बोलेंगे plural और many तो आज हम सिखेंगे one and many start करेंगे first of all egg eggs यह देखो यहां पर single egg है तो हम इसे बोलेंगे egg और यहां पर more than one मतलब एक से ज्यादा है तो हम इसे बोलेंगे eggs यह है one यह है many next है flower flowers flower flowers pencil pencils अगर single object है तो वो है one और एक से ज्यादा object है तो वो है many heart hurts heart hurts mango mangoes mangoes cup, cups, cup, cups